Hello everyone, welcome back to my channel once again. तो I hope everyone is doing really well. Okay, and happy Sunday to everyone. तो स्टार्ट करते हैं यार आज का प्रॉब्लम क्या है, valid parenthesis string LeetCode 678। Number तो अच्छा है यार 678। ओके, तो क्वेश्चन क्या कह रहा है, given a string S containing only three types of characters. ठीक है, तो opening bracket, closing bracket and asterisk. तो अभी तो हमने यही वैलिड पैरेंथेसिस ही देख रहे हैं ना, इसी टाइप के क्वेश्चंस देख रहे हैं। तो ऑफ कोर्स मैंने हर एक वीडियो में ये चीज़ बोला कि जब भी हमें पैरेंथेसिस दिखे तो पहला ख्याल जो हमें आना चाहिए वो क्या होना चाहिए, स्टैक, राइट। तो चलो आगे बढ़ते हैं ना, क्वेश्चन पढ़ने से पहले वैसे मैंने बताया तो खैर कोई नहीं। तो return true if S is valid. अब वैलिड होने के भी कंडीशंस होंगे जैसा कि पहले वाले क्वेश्चंस में होता था। क्या इनके रूल्स हैं कि any left parenthesis must have a corresponding right parenthesis. Okay, कोई मतलब वही सेव क्लोज वहाँ होने चाहिए प्रॉपर तरीके से। दूसरा क्या है कि any right parenthesis must have a corresponding left parenthesis, वो भी ठीक है। फिर left parenthesis must go before the corresponding right parenthesis, perfect है ना, तभी तो हम कहेंगे ना asterisk क्लोज हुए। उसके बाद क्या है, star could be, asterisk could be treated as a single right parenthesis और अ सिंगल लेफ्ट पैरेंथेसिस और एन एम्प्टी स्ट्रिंग। तो ये हमारा वाइल्ड कार्ड का काम कर रहा है ना, कि मैं कुछ भी जोकर होता है ना कार्ड्स अगर आप लोग खेलोगे तो कुछ भी बन सकता हूँ मैं, है ना, कि लेफ्ट पैरेंथेसिस का भी काम कर सकता हूँ, राइट पैरेंथेसिस भी काम कर सकता हूँ और एक एम्प्टी स्ट्रिंग का भी काम कर सकता हूँ। तो ये खुद में एक अलग से हमें इसको हैंडल करना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे मल्टीपल अप्रोचेस को देखेंगे, है ना। तो पहला अप्रोच जो होगा, तो जो हमारा लास्ट दो अप्रो-, दो अप्रोचेस मैं बताऊंगा, तो अभी वाला तो हम स्टैक से सॉल्व करेंगे और अगला होगा बिना स्टैक्स के देखेंगे ना, वो थोड़ा ऑप्टिमाइज्ड वे होगा। कैसे होगा हम दोनों को देखते हैं। देखो तो यहाँ पे जो पहला अप्रोच मैं बता रहा हूँ वो होगा हमारे पास टू स्टैक्स का, है ना। तो ये थोड़ा ग्रीडी अप्रोच होगा, ठीक है। ग्रीडी का मतलब क्या होता है, लालची, है ना। अब इसमें दो स्टैक्स मैं क्यों यूज़ कर रहा हूँ, तो जो हमारा एक होगा वो एक स्टैक रख रहा होगा ओपन ब्रैकेट्स को और दूसरा जो रख रहा होगा वो होगा हमारा asterisk को, है ना। क्यों? क्योंकि हमें asterisk को अलग से हैंडल करना पड़ेगा, वो वाइल्ड कार्ड है ना, कुछ भी बन सकता है। तो हम इस तरीके से दो स्टैक को मेंटेन करेंगे, जिसके पहले स्टैक के अंदर हम ओपन ब्रैकेट्स के इंडिसेस का ध्यान रखेंगे और दूसरा सेकेंड वाले स्टैक में हम asterisk के इंडिसेस का ध्यान रखेंगे। अब एक चीज़ मैं बोल रहा हूँ यहाँ पे कि हम इंडिसेस का ध्यान रखेंगे, क्यों, है ना। तो आप लोगों का सवाल हो सकता है कि यार अगर आप इंडिसेस का ध्यान क्यों रख रहे हो, ऐसे भी तो कर सकते हो। तो देखो मैं बताता हूँ क्यों रख रहा हूँ मैं। जैसे मान के चलो ये हमारा एग्जाम्पल है, है ना, asterisk है और सपोज ऐसा ऐसा कुछ है, ठीक है। तो इस केस में अगर आप लोग देखो तो क्या हम इसे वैलिड बना सकते हैं? तो हम देखेंगे कि हाँ यार यहाँ पे तो एक ओपनिंग ब्रैकेट है, उसके कॉरेस्पॉन्डिंग एक क्लोजिंग ब्रैकेट है, तो इनका तो काम हो गया। सिमिलरली एक asterisk हमारे पास यहाँ है और एक क्लोजिंग ब्रैकेट यहाँ है, तो ये asterisk में हम इसको ओपनिंग ब्रैकेट भी बना सकते हैं, है ना, जैसा कि उनने दिखा है। तो ये वैलिड तो हो जाएगा, लेकिन, लेकिन हमें दिक्कत कहाँ आएगी? सपोज ऐसा सही है और asterisk के बाद मान के चलो हमारी ओपनिंग ब्रैकेट आ जाए, तो अगर हम मान के इसको तुम कुछ भी बना लो, अब एस्ट्रिक्स को आप अगर ऐसे भी ओपनिंग भी बना लो या फिर क्लोजिंग भी बना लो तो भी कोई फ़ायदा नहीं है है ना? दिख रहा है? या तो वो ऐसे ऐसे ही बन जाएगा या फिर वो ऐसे ऐसे ही रहेगा, तो कोई फ़ायदा नहीं होगा। इसका मतलब अगर ओपनिंग ब्रैकेट जो है वो asterisk के बाद आ रहा है तो कुछ भी कर लो हम उसको वैलिड नहीं बना पाएँगे, इसलिए हमें इंडिसेस का ध्यान रखना पड़ेगा कि वो कब आ रहा हो। ओके, तो चलो, तो हम वही करेंगे, जब भी हमें लाइक ओपनिंग ब्रैकेट जब भी मिलेगी तो एक एग्जांपल ले लेते हैं। सपोज़ हम ऐसा सा कुछ ले लें स्टैक, और सपोज ऐसा सा, इसकी इंडिसेस क्या हो गई, zero one two three four, ठीक है। और हम एक स्टैक बना लेंगे, मतलब एक या दो स्टैक होंगे। ये होगा हमारा ओपन ब्रैकेट का और ये होगा हमारे asterisk का, ठीक है। तो अब जैसे हम यहाँ पे चलना स्टार्ट किए, है ना, हम इस पोजीशन पे हैं, ओपनिंग ब्रैकेट मिल रही है, ओपनिंग को डालो यहाँ पे, है ना। देन क्या हो रहा है हमारे पास, क्लोजिंग ब्रैकेट मिल रही है, क्लोजिंग मिलते ही ओपनिंग वाले में से बाहर करो, है ना। देन क्या मिला, asterisk मिला, तो asterisk वाला अपने वाले स्टैक में डाल देगा। देन हमें क्लोजिंग ब्रैकेट मिला, तो जब भी हमें क्लोजिंग ब्रैकेट मिलेगा हम चेक करेंगे अपने ओपनिंग ब्रैकेट में कि क्या कोई कॉरेस्पॉन्डिंग ओपनिंग ब्रैकेट है, लेकिन यहाँ पे नहीं है, है ना, ये ऑलरेडी बाहर निकल चुकी है, तभी हम asterisk का यूज़ करेंगे। Asterisk as a wild card हमें यूज़ करना है ना। जब तक हमें अपना ओपनिंग ब्रैकेट से काम चल रहा है, अगर हम उसे क्लोज कर पा रहे हैं तब तक हमें asterisk की कोई ज़रूरत नहीं है यूज़ करने की, लेकिन जब नहीं मिल रही है तब हम asterisk का यूज़ करेंगे। जैसे इस केस में क्या हुआ, हमें ओपन ब्रैकेट में नहीं मिल रहा, वो ऑलरेडी खत्म हो चुका है, लेकिन हम देखेंगे तब जाके चेक करेंगे क्या asterisk मौजूद है क्या हमारे पास, तो हाँ यार है, तो एज एन ओपनिंग ब्रैकेट हम इसको ट्रीट करेंगे। तो इस वाले का काम asterisk हमारा कर देगा, तो asterisk भी निकल गया यहाँ से। अब हम आते हैं फोर वाले पे, अब देखेंगे कि ये क्लोजिंग ब्रैकेट है। अब हम चेक करेंगे क्या हमारे पास ओपनिंग ब्रैकेट में कुछ है, नहीं है, तो चलो हम asterisk में चेक करते हैं क्या asterisk भी है क्या हमारे पास, तो नहीं है। तो हम देखेंगे ना कि ये दोनों हिस्से एम्प्टी हो चुके हैं, है ना, दोनों ही एम्प्टी हो गए, इसका मतलब ये हो जाएगा फॉल्स, हम इनको वैलिड नहीं कह सकते, रिटर्न फॉल्स, ठीक है। तो आई होप पहला अप्रोच यहाँ तक क्लियर होगा। तो पहले अप्रोच को हम कोड करते हैं पहले फटाफट। ओके, तो मैं क्या क्या ले रहा था, दो स्टैक है ना, तो एरे डेक हो गया, ये इंटीजर टाइप का होना चाहिए, तो ओपन ब्रैकेट, ठीक है, फिर न्यू एरे डेक, ओके, एक और हम लेंगे, वो होगा अरे हाँ, वो क्या ला था हमारा, एस्ट्रिक्स था, है ना। तो एस्ट्रिक्स सही है ना, एस्ट्रिक्स ठीक है यार, समझ आ गया ना, वो काफ़ी है। चलो उसके बाद दो स्टैक ले लिया, उसके बाद हम क्या करेंगे, हम आइटरेट करना स्टार्ट करते हैं ना। So int of i equals to zero, I less than S की लेंथ पे और आई प्लस प्लस, ठीक है यहाँ तक। उसके बाद हम क्या करेंगे, पहले तो कैरेक्टर को पॉप आउट करो कि है क्या यार वो element. So S dot character at I, है ना। उसके बाद चेक करो कि क्या हमारा कैरेक्टर जो है वो ओपनिंग ब्रैकेट है, है ना। अगर ओपनिंग है इसका मतलब ओपन ब्रैकेट्स में डाल दो पहले, ओपन ब्रैकेट डॉट पुश, क्या चीज़ आई को, है ना। वरना एल्स इफ में क्या होगा, वो एस्ट्रिक हो जाएगा, है ना। अगर कैरेक्टर हमारा एस्ट्रिक है तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एस्ट्रिक वाले डब्बे में डाल दो, तो एस्टेरिस्क डॉट पुश आई, ठीक है यहाँ तक। और अगर दोनों ही नहीं है, इसका मतलब हमारे पास तीसरा पॉसिबिलिटी वही हो सकती है कि वो क्लोज ब्रैकेट हो, है ना। और क्लोज ब्रैकेट अगर है तो हम चेक करेंगे कि क्या हमारा ओपन ब्रैकेट एम्प्टी है क्या, है ना। अगर अगर नॉट एम्प्टी है, है ना, तो क्या करो, ओपन ब्रैकेट में से पॉप करा दो। इसका मतलब हमें पेयर मैच हो गया है ना, ओपनिंग ब्रैकेट से मैच हो गया वो क्लोजिंग वाला। वरना अगर ऐसा कुछ नहीं है, इसका मतलब वो ओपन ब्रैकेट वाले हिस्सा एम्प्टी है, तो हम चेक करेंगे क्या एस्ट्रिक्स के पास कुछ है क्या। अगर एस्ट्रिक्स के पास, अगर एस्ट्रिक्स खाली नहीं है तो चलो यार इसका यूज़ हम कर लेंगे, है ना, एस्ट्रिक्स डॉट पॉप, तो इससे वो हमारा मैच हो जाएगा। अगर ऐसा, अगर दोनों ही खाली हो चुके हैं, इसका मतलब पंगे हो गए, सीधा कह दो रिटर्न फॉल्स, ठीक है। तो यहाँ तक चीज़ें क्लियर है आई होप। उसके बाद ये काम हो गया हमारा आधा, है ना। अब हमें क्या करना है, हमें चेक करना है कि अगर कोई रिमेनिंग ओपन ब्रैकेट और एस्ट्रिक्स बच गए हैं तो उनको हम बैलेंस कर सकें। अब वो कब बैलेंस होगा, जो मैंने बताया था कि हमारी जो एस्ट्रिक्स ओपन ब्रैकेट होगी वो एस्ट्रिक्स के इंडेक्स के पहले आनी चाहिए, अगर लास्ट में आएगी तो हम उसे बैलेंस नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए हम लिखेंगे यहाँ पे, अगर वो बच, ये बच जाएगी तब हम लिखेंगे, है ना, कि इनकेस अगर ऊपर वाले प्रोसेस से स्टिल बच गया।
While open bracket is not empty, है ना, अगर वो खाली नहीं बचता है, और साथ ही साथ हमारा asterisk है ना, ये भी नॉट एम्प्टी है, है ना, अगर ऐसा ऐसा सिनेरियो है, और अगर ओपन ब्रैकेट जो है अपीयर होता है asterisk के बाद, इसका मतलब वो बैलेंस नहीं होगा। तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं कि अगर हमारा ओपन ब्रैकेट डॉट पॉप, अगर ये इसकी ग्रेटर इंडेक्स है, बड़ी है किससे, asterisk से, तो क्या करो ना, रिटर्न फॉल्स कर दो। इसका मतलब वो वैलिड हो ही नहीं पाएगी, है ना, वो बाद में आ रहा है, asterisk बैलेंस ही नहीं कर पाएगा उसको। वरना हम सीधा कह सकते हैं कि ट्रू है, तो रिटर्न कर दो कि ओपन ब्रैकेट्स हमारी खाली हो चुकी है, इज़ एम्प्टी, है ना, वो खाली हो गया हमारा। एक बार रन करके देखते हैं। आ, ये नहीं होगा। हम्म, अरे इतनी कितनी जल्दी कर दिया मैं। चलो चल रहा है। तो ये हमारा पहला अप्रोच था ना, जिसमें हम दो स्टैक्स का यूज़ कर रहे थे। ओके, इनके रन टाइम पे कभी मत जाना है ना, कभी कभी हंड्रेड दिखाते हैं, कभी थर्टी एट दिखाते हैं, तो ये इनकी प्रॉब्लम है। तो चलो हम इसका और थोड़ा एक बेटर अप्रोच देखते हैं। ओके, तो ये हमने देखा स्टैक के फॉर्मेट में। दूसरा अप्रोच क्या हो सकता है हमारा, तो वहाँ हम यूज़ कर रहे होंगे ना टू पॉइंटर्स का। ओके, टू पॉइंटर्स के अप्रोचेज आप लोग को काफ़ी पसंद होंगे आई गेस, है ना, हम बहुत क्वेश्चंस देखे हैं अभी बीच में टू पॉइंटर्स का। तो हम क्या करेंगे ना, इस टू पॉइंटर्स का यूज़ हम कैसे करेंगे। सपोज हमारे पास सेम ही टाइप की है, इसका आंसर हमें पता है इसलिए, तो zero one two three four, है ना, ऐसा सही है। तो हम क्या करेंगे ना, हम यहाँ पे लेफ़्ट से चलना स्टार्ट करेंगे एक पॉइंटर, और एक पॉइंटर हमारा राइट से चलना स्टार्ट करेगा, ठीक है। और हम क्या करेंगे ना, लेफ़्ट से जब हम चल रहे होंगे तो हम काउंट करेंगे नंबर ऑफ ओपन ब्रैकेट्स और asterisk को, ठीक है। ये कब, जब हम लेफ़्ट से चल रहे होंगे तो नंबर ऑफ ओपन और asterisk को काउंट करेंगे। सिमिलरली जब हम राइट से चलेंगे तो नंबर ऑफ क्लोज ब्रैकेट्स और asterisk को काउंट करेंगे। अब asterisk को मैं दोनों में काउंट कर रहा हूँ, क्यों, उसका कारण है क्योंकि इनने क्या रखा है कि asterisk जो होगा उसको हम एज अ ओपन और एज अ क्लोज दोनों ट्रीट कर सकते हैं। तो हम जब भी asterisk आएगा तो हम लेफ्ट के लिए भी इंक्रीमेंट करेंगे और राइट के लिए भी इंक्रीमेंट करेंगे। ओके, तो यहाँ तक चीज़ें क्लियर है। और हम क्या करेंगे ना, इस तरीके से काउंट होते होते, अब देखो क्या होगा, पहले केस में जब हम इसको ओपनिंग ब्रैकेट और asterisk को काउंट करते हुए चलेंगे तो जब भी हमें कोई क्लोज ब्रैकेट इनकाउंटर होता है तो हम ये इसको माइनस कर देंगे, है ना, काउंट ऑफ ओपनिंग ब्रैकेट को। इसका मतलब हमें वैलिड मैच मिल गया।
सिमिलरली जब हम पीछे से चल रहे होंगे, जब हम राइट से चल रहे होंगे, और जब हम राइट के लिए क्या कंडीशन था कि हम क्लोजिंग ब्रैकेट और एस्ट्रिक्स का ध्यान रखेंगे, और अगर इसे चलते हुए ओपनिंग ब्रैकेट कहीं पे मिल गया तो वो क्या करेगा ना, इसको कैंसिल करेगा कि इसमें से एक माइनस कर दो कि हमें एक वैलिड मैच मिल गया, हम पीछे से जा रहे थे एक ओपनिंग ब्रैकेट मिल गया। तो इस तरह से करते करते अगर हमें कोई भी पार्ट नेगेटिव मिल जाता है तो हम कह देंगे कि वो फॉल्स होगा। अब देखो इसका आंसर हमें पता है कि रिटर्न फॉल्स हो रहा है, है ना, ऊपर वाले में हमने जस्ट अभी चेक किया। तो अब देखते हैं इस, इसी से समझ लेंगे कि इसमें कैसे हम कर रहे होंगे। तो देखो अब इसके लिए हम क्या करेंगे ना, हम दो पॉइंटर्स बना लेते हैं। तो हाँ, एक हमारा पास लेफ़्ट रहेगा, लेफ़्ट क्या हो जाएगा पास, हमारे पास ओपन काउंट होगा, है ना, ओपनिंग नंबर ऑफ काउंट होगा, और एक होगा हमारे पास राइट जो कि क्या करेगा, क्लोजिंग का काउंट करेगा, क्लोज काउंट, है ना। अब स्टार्टिंग में क्या होगा, हमारे पास लेफ़्ट यहाँ पे रहेगा और राइट यहाँ पे रहेगा, ठीक है, यहाँ तक किसी को कोई डाउट नहीं है। अब यहाँ पे हम ओपन काउंट को लिख के रख लेते हैं ताकि काउंट करते रहेंगे, और क्लोज काउंट। अब देखो पहले आइटरेशन में दोनों अपना अपना चलना स्टार्ट करेगा। ओपन अब इनिशियली दोनों थे हमारे ज़ीरो ज़ीरो बैठे होंगे, है ना। अब देखो पहले वाले को क्या मिला लेफ्ट में, पहले फर्स्ट पोजीशन पे इसको जीरो पोजीशन पे ओपन काउंट को वन मिला, एक ओपनिंग ब्रैकेट मिल चुकी है। राइट वाले को क्या मिला, ये क्लोज काउंट है तो एक इसको भी मिल चुका है। क्लियर यहाँ तक। देन हम क्या करेंगे, ये पॉइंटर हमारा यहाँ आ जाएगा एल, और ये पॉइंटर हमारा यहाँ आ जाएगा आर। अब तुम ध्यान से देखो, अब ये क्या हुआ, क्लोजिंग ब्रैकेट मिल रहा है, इसका मतलब ये लेफ्ट पॉइंटर है, लेफ्ट पॉइंटर किसका है, ओपनिंग काउंट का। तो अगर क्लोजिंग उसको मिल रही है तो ये वापस से माइनस वन हो जाएगा, है ना, एक कम कर देगा। फिर राइट वाला पॉइंटर को क्या मिला, इसको क्लोजिंग स्टिल मिला हुआ है, तो ये वन से टू हो जाएगा क्योंकि वो क्लोज का ही ध्यान रख रहा है। अब हम बढ़ते हैं अगले वाले पे। अब हमारा एल यहाँ आ चुका है और हमारा आर भी यहाँ आ चुका है। अब एस्ट्रिक्स है ये, एस्ट्रिक्स के केस में क्या होगा, दोनों में वन बढ़ेगा, ये भी ज़ीरो से वन हो गया, ये टू से थ्री हो गया, ठीक है यहाँ तक। अब अगले केस में क्या होगा ना, आर हमारा, अब आर हमारा यहाँ आ चुका है, ठीक है, और एल हमारा यहाँ आ चुका है, ठीक है। अब एल क्या कर रहा था, वो नंबर ऑफ ओपनिंग ब्रैकेट देख रहा था, लेकिन इंडेक्स थ्री पे क्या है, क्लोजिंग, तो ये वन से अगेन ज़ीरो हो गया, है ना। और आर क्या होगा, वो क्लोजिंग ही काउंट कर रहा है, तो वो थ्री से फोर हो गया, ठीक है। अगेन वो एक स्टेप मूव करेंगे, ये एल इधर आ गया, ये आर हमारा इधर आ गया। अब यहाँ पे देखो एल के पास क्या है, क्लोजिंग ब्रैकेट है, लेकिन हम क्या कर रहे थे, ओपनिंग काउंट कर रहे थे, इसका मतलब ज़ीरो से वो हो गया माइनस वन। और सेम यहाँ पे आर में क्या हुआ, आर को भी ओपनिंग मिला जबकि हम क्लोजिंग का ध्यान रखे थे, तो ये माइनस वन एक और होगा तो ये तीन हो जाएगा, है ना। अब हम चेक करेंगे कि क्या दोनों में से कोई नेगेटिव हो गया क्या, तो हमें दिखेगा कि हाँ यार हमारा जो ओपनिंग काउंट था वो लेस देन ज़ीरो हो गया। अगर कोई भी लेस देन ज़ीरो हो जाता है तो हम सीधा कह देंगे रिटर्न फॉल्स।
ठीक है? तो ये अप्रोच था हमारा टू पॉइंटर जो कि इसमें हमें कोई एक्स्ट्रा स्पेस की नीड नहीं है और ऑप्टिमाइज्ड है थोड़ा, है ना? तो I hope ये वाली अप्रोच क्लियर होगी किसको? मतलब सभी को, किसी को नहीं। तो हम इसको भी कोड कर लेते हैं एक बार। तो क्या ना रिसेट हाँ तो देखते हैं। तो हम क्या कर रहे थे? एक ओपन काउंट मेंटेन कर रहे थे, ठीक है? और एक हम मेंटेन कर रहे थे क्लोज काउंट ठीक है? और एक हम मेंटेन कर लेंगे। लेंथ ले लेते हैं, है ना? किसकी? String of length minus one ठीक है? तो लूप लगाओ लो अपना for int i equals to zero i is less than equals to length और आई प्लस प्लस ठीक है? उसके बाद हम चेक करेंगे कि अगर हमारा एस की कैरेक्टर एट आई क्या हो, अगर ओपनिंग वाली ब्रैकेट हो, ठीक है? और साथ ही साथ क्या हो, अगर एस्ट्रिक्स हो, है ना? हम दोनों को काउंट कर रहे थे कि अगर हमारे पास एस्ट्रिक्स भी हो तो तुम क्या करो ना, ओपन काउंट को बढ़ा दो। अगर ऐसा कुछ नहीं होता है, मतलब कि हमें मिल रही है वहाँ पे क्लोज ब्रैकेट, तो क्या करो ना, ओपन काउंट को माइनस माइनस कर दो, ठीक है? तो ये हमारा अभी आधा काम हो गया। अब दूसरे पॉइंटर के लिए कि अगर हमारा कैरेक्टर एट आई क्या हो, क्लोजिंग वाला हो, है ना? हाँ सॉरी, ये आई नहीं होगा ना, हम पीछे से चल रहे हैं, तो ये हो जाएगा हमारा लेंथ माइनस आई, ठीक है? तो हम पीछे से चल रहे हैं, तो लेंथ माइनस आई अगर ये हो क्लोजिंग ब्रैकेट या फिर हमारा character at length minus I क्या हो, एस्ट्रिक्स हो, अगर इन दोनों में ऐसा कुछ हो तो क्या करो ना, क्लोज काउंट को बढ़ा दो, वरना ओपनिंग ब्रैकेट अगर मिल गई तो क्लोज काउंट को डिक्रीमेंट कर दो माइनस माइनस, ठीक है? अब हम क्या करेंगे, बस एक चेक करेंगे कि अगर हमारा ओपन काउंट जो है वो लेस देन ज़ीरो हो गया, या फिर अगर हमारा क्लोज काउंट अगर ये लेस देन ज़ीरो चला गया, दोनों में से कोई भी अगर जाता है तो हम सीधा कह देंगे रिटर्न फॉल्स। अगर ऐसा कुछ नहीं होता तो इसका मतलब सब कुछ सही है, रिटर्न कर दो ट्रू, ठीक है? तो ये देखो कितने सिंपल से कोड में हमारा काम हो गया, बिना कोई एक्स्ट्रा स्पेस को यूज़ किए। तो ओके, ये चल रहा है हमारा कोड।
हम्म, इसमें हंड्रेड परसेंट है। तो आई होप ये दोनों अप्रोचेस क्लियर होंगे, है ना। क्वेश्चन भी अच्छा सा था। तो अगर इसमें स्टिल कोई भी डाउट कहीं पे भी रह गई हो तो आपको पता है कमेंट सेक्शन खुला है, मुझे पूछ सकते हो वहाँ पे। बाकी फिर हम मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए keep learning, keep coding, keep exploring and do like share and subscribe the channel. Okay, मिलते हैं यार अगली वीडियो में, बाय।